हेलो नमस्ते जी। आज हम ये हमारे पास खाली कैन पड़ी हैं जो रिफाइंड ऑयल की आती है और ये काफ़ी पुरानी मेरे पास रखी थी, तो मैंने सोचा इनसे कुछ बनाते हैं। तो ये मैंने एक पे तो डक की सेक बना ली है बत्तख की, और एक को मैं नीचे से काट के उस पर ऐसे ही फेस ड्रॉ कर दूँगी क्योंकि वो छोटी है। तो ये पीछे से भी मैं इसको काटूँगी, तो पहले निशान लगा लेती हूँ क्योंकि फिर ना आड़ी तिरछी कट जाती है तो फिर दिक्कत होती है। तो पहले मैंने इन पे सब पे निशान बना लिए कि मुझे इसको कहाँ कहाँ से कट करना है। और काटने के लिए मैं अब दो चाकू को गैस पे रख लूँगी, मतलब बारी बारी से, तो गर्म होते रहेंगे तो कटते रहेंगे। इससे काटूंगी तब तक वो गर्म हो जाएगा। और गर्म चाकू से काटने से ये थोड़ा आसानी से कट जाता है, नहीं तो थोड़ी दिक्कत होती है, शेप में कट जाता है। और बस मैं इसको अब अच्छे से काट लूँगी। और आप सब बताइए कैसे हैं। और देखो कट गया है। और थोड़ा ध्यान से करें, चाकू ना लगवा लेना क्योंकि चाकू गर्म होते हैं, वैसे भी थोड़ा जल्दी काट देते हैं। तो ये पीस कट के तैयार हो गया है। और इसमें मैं पौधे लगाऊंगी, तो मैंने इसमें नीचे होल भी कर लिए हैं और मैं और भी चार पांच इसमें होल कर देती हूँ। तो उससे होगा क्या कि जब मैं इसमें पौधे लगाऊंगी तो प्लास्टिक के गमले में वैसे भी थोड़े ज़्यादा होल होने चाहिए। और अब इसमें मैं मेरे पास जो वाइट पेंट रखा है उसी से पेंट कर देती हूँ, ताकि वैसे तो इन पर आप ऐसे भी कुछ भी आप बना सकते हैं, वो दिखाई देगा क्योंकि इनका खुद का एक कलर है, लेकिन फिर भी मैंने पेंट कर दिया है। और ये ग्रीन वाली पे पेंट करके मैंने इस तरह का डिज़ाइन बना दिया है। इन पे छोटी छोटी सी आँख हैं और बत्तख का शेप देके उसके साइड में पंख भी बना दिए हैं। और कलर वाइट तो मेरे पास पुताई वाला रखा है और ये जो बाकी कलर हैं ये पायल वाले हैं, तो इन्हीं से मैं करती रहती हूँ काम। बस ढूंढती रहती हूँ कि किस कबाड़ से क्या जुगाड़ लगाया जाए। और अभी घर में चल रही है, मतलब पेंटर लगे हुए हैं, पुताई का काम चल रहा है थोड़ा सा, तो इसलिए बाकी मेरे को ना ज़्यादा वो समय नहीं मिल पा रहा है कुछ भी बनाने का। कोशिश कर रही हूँ कि जल्दी जल्दी कुछ बनाऊँ दिवाली के लिए, लेकिन अभी ती, पिछले तीन दिन से घर में पेंटर लगे हुए हैं, तो काम इतना फैल जाता है कि कुछ भी पॉसिबल नहीं हो पा रहा करना। और अभी मैं इसको बना ही रही थी, गुड्डन का फ़ोन आ गया था तो उससे बात भी कर रही हूँ और इसको बना भी रही हूँ।
और बना तो मैं कई चीज़ें और भी रही हूँ, लेकिन वो अभी कंप्लीट नहीं हुई है, वरना सोच रही थी कि इसमें एक साथ ही लगा दूँगी, लेकिन जब वो कंप्लीट हो जाएंगी तब मैं आपको दिखाऊंगी। और घर में कैसा कलर करा रहे हैं, थोड़ा थोड़ा सा चेंज करा रहे हैं, पूरे घर में नहीं करा रहे हैं, थोड़ा सा ही करा रहे हैं, क्योंकि पूरे घर में तो हमने पिछले साल ही कराया था। और अब इसलिए करा रहे हैं क्योंकि सीलन से ना थोड़ी थोड़ी दीवारें ख़राब हो गई हैं, तो जहाँ कम है वहाँ पे तो टचिंग करा रहे हैं, और जहाँ पे ज़्यादा हो रखा है वो बैठक का और एक बेडरूम का तो पूरा चेंज कराया है, और बाकी जगह टचअप करा रहे हैं, जैसे पेच वर्क कराते हैं तो उसी तरह से करा रहे हैं। बाकी तो कोई इतना ज़्यादा ख़ास काम नहीं हुआ है। और ये मेरा डिज़ाइन मैं इस पर बना रही हूँ, और साथ साथ मैंने बताया आपको गुड्डन से बातें भी चल रही हैं। देखो, ये देख सकते हैं आप कैसा वो बन रहा है। अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, कंप्लीट करके मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसा बना है, फिर आप बताना कि मेरे आपको कबाड़ से बने हुए जुगाड़ कैसे लगते हैं। और देखो, ये अपने आप को बिजी रखने का एक सबसे अच्छा तरीका है। मेरा यूट्यूब पे आने का यही मकसद है, क्योंकि मैं अकेली खाली रह के घर में बोर हो जाती थी, तो अगर मैं इन चीज़ों में बिजी रहती हूँ ना तो मेरे को और कुछ चीज़ें सोचने का या फ्री टाइम नहीं मिलता है, तो जिससे मैं मतलब परेशान हूँ या इतना टाइम इतना काम होता है मेरे पास कि बस अपना काम ख़त्म किया और इसमें बिजी हो जाओ। देखो, ये अब फाइनल होकर तैयार हो गई है, मतलब बन के पूरी तरीके से। और मैं आपको दिखा रही हूँ, और ये है इसका फाइनल लुक, देख सकते हैं आप। अब थोड़ा सा आगे मैं आपको दिखाऊंगी कि घर में पुताई चल रही है तो कैसा हो रहा है। और ये सेकंड वाली तो मैं कवर नहीं कर पाई जब मैंने बनाई, लेकिन बनाना अब मैं आपको दिखा रही हूँ कि इस पर मैंने क्या किया है। तो सेकंड वाली पे मैंने इस तरह इसको इस तरह हम टांगेंगे दीवार पे, और इस पर बस ऐसे ही आँख नाक बना दिए हैं, मुंह बना दिए हैं, एक तरह से लेडीज़ का फेस है। और ये इसको चुनरी सी उड़ा दी है। और ये थोड़ी सी काटने में गलत चाकू लग गया था तो ऊपर से थोड़ी सी गहराई में कट गई है, लेकिन ठीक है, लगी हुई अच्छी लगेगी। तो इन्हें मैं दोनों को इस तरह टांग दूंगी और इनमें लगा दूंगी पौधे।
और जब पौधे लगाऊंगी तब भी आपको दिखाऊंगी। अभी तो मैं फ़िलहाल इनको आपको एक जगह ऐसे ही हैंग करके दिखा रही हूँ। देखो यहाँ दीवार पे दो छोटी छोटी सी कील लगी थी तो मैंने इनको यहाँ हैंग कर दिया है। कितनी प्यारी लग रही है नहीं ऐसे भी। और देखो ये है पुताई इस रूम में हो रही है पहले, तो मैं पहले शीशा कवर कर रही हूँ। देखो ये बाहर रख दिया है सारा लॉबी में निकाल के बेड वगैरह सब सामान निकाल के यहाँ पर शीशा कवर कर दूँ, क्योंकि ना फिर दाग पड़ जाते हैं। देखो कितनी बुरी हालत हो रही थी इसकी, ये सब छुटाया है भैया ने, पुट्टी भर दी है इसमें। ये वाला रूम और बैठक बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए थे, ये ऊपर से भी थोड़े सा इसमें दिक्कत हो रही थी, तो इसलिए हमें इसको पूरा ही कराना पड़ा, क्योंकि ऊपर से कराते तो फिर कलर अलग हो जाता है। तो इसलिए इस वाले रूम को और ये थोड़ा सा शीशे को मैंने पूरा कवर कर दिया है, क्योंकि पेंट की ना छींट पड़ जाती है और पॉलिश हो रखी है लकड़ी पर, फिर दिक्कत हो जाएगी, तो इसलिए थोड़ी सी मेहनत करते हैं। देखो एक ये यहाँ पे किचन का ये कॉर्नर ये इतना बेकार हो रहा है, तो इसी तरह जहाँ जहाँ पे थोड़ा थोड़ा बेकार हो रहा है ना, देखो ये ये इस तरह का था, तो ये इस तरह का ठीक कराना है। अब बैठक की हालत मैं आपको दिखाती हूँ। देखो बैठक की हालत, बैठक तो इतनी बुरी हो रही है ना, ये सारी ऊपर तक बेकार हो गया है। इधर भी वो तो सोफे वगैरह रखे रहते हैं, दीवान पड़ा रहता तो इतना ज़्यादा पता नहीं लगता, लेकिन सीलन से सब बेकार हो जाता है। अभी एक डेढ़ साल ही हुआ है पुताई करवाए हुए, तो अब देखते हैं कौन सा कलर होता है और कैसा कैसा होता है, वो भी मैं आगे आपको वीडियो में बताती रहूँगी, दिखाती रहूँगी। अभी तो फ़िलहाल यही है, और काम इतना ज़्यादा फैल रहा है कि बस मैंने यही DIY पूरे किए हैं, और बाकी के जो मैं बना रही हूँ वो सब बीच में ही अभी अधूरे पड़े हुए हैं, क्योंकि पूरा दिन सामान में इधर उधर इधर उधर ऐसे ही निकल जाता है। तो आगे जो भी अपडेट होगी मैं आपको देती रहूँगी, बने रहिए मेरे साथ। नमस्ते, राधे राधे।